नमस्कार, मैं advocate vikas yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका नई वीडियो में। जैसा कि आप सबको पता है कि AIBE का एग्ज़ाम जो 29 अक्टूबर को होने वाला था, अब वो 26 नवंबर को पोस्टपोन कर दिया गया है। तो पहले भी ये अंदाज़ा था मुझे कि भाई ये पोस्टपोन करेंगे, क्योंकि लगभग ऐसे ही करते आते हैं, एक बार जो डेट निकालते हैं उसके कुछ एक महीने बाद फिर, फिर से एग्ज़ाम कराते हैं। तो अब 26 नवंबर का इन्होंने फाइनल किया है कि भाई अब AIBE 18 26 नवंबर को होगा एज इट नाउ। अभी भी चेंज हो सकता है, कोई गारंटी है नहीं, लेकिन फिलहाल 26 नवंबर है, तो थोड़ा सा आप पे बर्डन कम हो गया 29 अक्टूबर के हिसाब से अगर आप तैयारी कर रहे थे तो। अपना कॉन्स्टिट्यूशन आईपीसी, सीआरपीसी, सीपीसी हो चुका है। अब ये लिमिटेशन के कुछ 15 एक क्वेश्चन है, ये आप देख लीजिए, क्योंकि सीपीसी अगर आप कर रहे हो तो अगर लिमिटेशन नहीं किया तो सीपीसी करने का कोई फ़ायदा है नहीं। सीपीसी अगर गाड़ी है तो ये उसका तेल है, गाड़ी में तेल डलेगा तभी गाड़ी चलेगी, इसीलिए लिमिटेशन आप अच्छे से पढ़िए। इसके अंदर सिखाया जाएगा कि भाई कैसे लिमिटेशन पीरियड कैलकुलेट किया जाता है, कौन-कौन से सूट्स में लिमिटेशन पीरियड अप्लाई होता है, कौन-कौन सी अपील में अप्लाई होता है, अपील आप कितने टाइम तक फाइल कर सकते हो हाई कोर्ट में, तो काफ़ी चीज़ें बताई गई है। टोट के अंदर भी भाई अगर कोई टोट के रिगार्डिंग कंपनसेटरी सूट है तो उस टाइम क्या लिमिटेशन पीरियड होगा। तो ये काफ़ी अच्छा एक्ट है, इसको आपको पढ़ना चाहिए अगर आप सिविल साइड में लिटिगेशन करना चाह रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, the existence of statute of limitation are due to. भाई ये किस लिए बनाया गया है limitation act 1963, इसका मेन मोटो क्या है? तो मेन मोटो यही है कि भाई ये नहीं कि आप ज़िंदगी भर एक ही चीज़ को लेके बैठो और कभी भी आपका मन करे आप सूट फाइल कर दो। उसका एक लिमिटेशन होना चाहिए ना कि सामने वाला इंसान भी फ्री रहे मेंटली। ये नहीं कि भाई प्लेंटिफ को ज़्यादा आज़ादी नहीं दी गई। इसमें अगर ये एक्ट बनाया गया है तो डिफेंडेंट की सेफ्टी भी देखी गई है, प्लेंटिफ की भी देखी हुई है, डिफेंडेंट की, डिफेंडेंट की तरफ थोड़ा ज़्यादा झुकाव है। तो भाई पूछ रहा है कि भाई कौन कौन से कारणों की वजह से ये स्टैट्यूट है। तो पहला कारण भी ठीक है कि भाई long dormant claims have more of cruelty than justice, बिना बात डिफेंडेंट को मेंटल क्रुएल्टी नहीं देनी। डिफेंडेंट में हैव लॉस्ट द एविडेंस, भाई इतनी देर तक कौन अपना एविडेंस बचा के रखेगा, क्या पता उसने खो दिया एविडेंस, है ना। Person with good causes of action should pursue, जिसका भाई रियल में अगर कॉज ऑफ एक्शन जेन्युइन है तो उसको जल्द से जल्द अपनी उसका करना चाहिए सुनवाई इंसाफ के लिए। तो सारे ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, इसलिए हमने लिमिटेशन बनाया। limitation act किस पे अप्लाई होता है? सबको पता है सिविल सूट्स पे होता है, लेकिन क्रिमिनल सूट्स में भी आप देखोगे जैसे सेक्शन 125 सीआरपीसी है और, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जहाँ पे जैसे आपको अगर फॉल्स इम्प्रिजनमेंट हो जाता है तो ये सब चीज़ें हैं। अगर स्टैट्यूट में अगर ऑलरेडी गिवन है लिमिटेशन पीरियड तो ठीक है, लेकिन limitation act mainly civil suits को लेके बनाया गया है। तो answer 1 is the right answer. Section 5 of limitation act enables the court to condone delay in filing on sufficient। तो भाई कई बार कोर्ट क्या करता है कि जो लिमिटेशन पीरियड दिया है उसको अगर एक्सटेंड हो जाता है इंसान से और उसके पास जेन्युइन रीज़न है, सफिशिएंट कोज है, तो वो अलाउ कर देता है। तो सेक्शन 5 में यही पूछ रहा है कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिन पे लिमिटेशन पीरियड अलाउ कर दिया जाता है, अपील या एप्लीकेशन, अपील या सूट एप्लीकेशन, अपील पिटीशन या काउंटर पिटीशन, और अपील पिटीशन सूट या काउंटर पिटीशन। तो आंसर आपका फर्स्ट होएगा। सेक्शन 5 खोलोगे, मैंने हाईलाइट किया हुआ है, अपील और एप्लीकेशन पे अप्लाई होता है ये, ठीक है। तो option first is the right answer.
Limitation period prescribed in filing a suit by a mortgagor to recover possession of immovable property mortgage. आप शेड्यूल खोलोगे, लास्ट पेजेस खोलोगे limitation act 1963 के, तो उसमें डिवीजन बनाए हुए हैं। भाई फर्स्ट डिवीजन में आपके सूट के बारे में सब बताया गया है, कितने टाइप के सूट हो सकते हैं। सेकंड डिवीजन में अपील के बारे में बताया, थर्ड डिवीजन में एप्लीकेशन के बारे में बताया। तो हमारा जो ये ऑप्शन है ये फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, थर्टी ईयर्स होता है। फर्स्ट डिवीजन में सूट्स आप खोलो, पार्ट फाइव खोलो, पार्ट फाइव रिलेटेड है suits relating to immovable property. Screen पे आप देख सकते हो मैंने हाईलाइट कर दिया गया है। तो आपको पीछे से वो ऐसे पढ़ते एक बार निगाह में से सारे निकालो कौन कौन सी चीज़ों के सूट्स अवेलेबल होते हैं और कैसे उनमें लिमिटेशन पीरियड दिया हुआ है। Appeal against a decree or order can be filed in high court within. तो भाई हाई कोर्ट में आप अपील और डिग्री के अगेंस्ट कब तक अपील कर सकते हो, उसका आपको टाइम पीरियड होता है नाइन्टी डेज। सेकंड डिवीजन खोलिए अपील्स का जो मैंने अभी बताया था पीछे शेड्यूल में, उसके अंदर वन वन सिक्स में ये दिया हुआ है, पूरा आप स्क्रीन पे देख सकते हो। Where before the expiration of prescribed period for a suit or application in respect of any property or right and acknowledgement of liability, ये आप देखोगे तो आपका सेक्शन 18 की साफ-साफ हेडिंग है। आप पूरा सेक्शन 18 खोलोगे तो उसमें पता चलेगा कि अगर कोई ऐसा करता है तो अब यहाँ पे फ्रेश पीरियड ऑफ लिमिटेशन उस टाइम से होगा जिस टाइम से एक्नॉलेजमेंट हुई है, एक्नॉलेजमेंट वाज सो साइंड। तो option first is the right answer. Screen पे आप एक बार पॉज करके पूरा पढ़ सकते हो। The period of limitation for an action by a principal against his agent for movable property, uh, received by the letter and not accounted. देखिए अकाउंटेड वर्ड आपको गौर करके चलना है। अगर आपने शेड्यूल पढ़े थे अच्छे से तो आपको पता होगा कि फर्स्ट डिवीजन में पार्ट वन में सूट रिलेटिंग टू अकाउंट्स की बात करेंगे तो पक्का ये जो लिमिटेशन पीरियड है हमें वहाँ मिलेगा। तो हमने फटाफट देखा पीछे से खोल के तो ये थर्ड में आपको दिया हुआ है by principal against his agent movable property received by letter and not accounted for. तो थ्री ईयर्स का इसका टाइम होता है। Option second is the right answer. Period of limitation for execution of the order of maintenance. अब आप देखिए ये आपका सीआरपीसी का सेक्शन 125 में दे रखा है लिमिटेशन पीरियड कि एक साल के अंदर अंदर आपको उसको एग्जीक्यूट कराना होगा, अगर आप नहीं कराओगे तो फिर वो कोर्ट का ऑर्डर मान्य नहीं है। प्रोविजो आप देखोगे स्क्रीन पे आप देख सकते हो। What is the period of limitation to file a suit for compensation for false imprisonment. ये एक प्रकार का आपको पता होगा ये टोर्ट होता है, ठीक है। तो टोर्ट होता है तो हमें फर्स्ट डिवीजन पार्ट सेवन खोलोगे, सूट रिलेटिंग टू टोर्ट खोलिए, आप देखोगे स्क्रीन पे आपको पका पकाया आंसर मिल जाएगा। पीछे वाले शेड्यूल से चौदह में से लगभग दस क्वेश्चन वहीं से ही आए हैं, तो आपके ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा। वन ईयर इसका आंसर हो जाएगा, option D is the right answer. As per section 19 of the Limitation Act, if any payment is made on account of a debt before the expiration, कोई भी एक्सपायरेशन से पहले अगर पीरियड से पहले अगर पेमेंट हो जाती है तो एक फ्रेश पीरियड अब दोबारा से शुरू होगा। कब होगा? When the payment was made, जिस दिन पेमेंट करी उस दिन से अब फ्रेश पीरियड फिर से शुरू हो जाएगा। Option B is the right answer. आप देखोगे सेक्शन 19 इसने दे रखा है क्वेश्चन में, मैंने हाईलाइट कर दिया है, एक बार आप उसको अच्छे से पढ़ सकते हो। What is the period of limitation prescribed for a suit instituted by mortgagor to recover? ये अभी अपन ने किया ही है, रिपीट हो गया ना। Option C is the right answer, 30 years.
सेक्शन 12 टू 15, अब ये जो सेक्शन है ये वाला, इसके अंदर बताया जा रहा है कि भाई हम कंप्यूटेशन ऑफ लिमिटेशन पीरियड कैसे करते हैं, कि भाई जिस दिन जजमेंट या ऑर्डर अवार्ड आया उस दिन हम उस दिन को काउंट नहीं करते हैं। और भी बहुत सी चीज़ें बताई, अगर इंजंक्शन लग जाता है तो वो काउंट नहीं होता, या फिर डिफेंडेंट इंडिया से बाहर रह रहा है तो वो भी काउंट नहीं होता, या फिर आप रिवीजन के टाइम आप जो भी करते हो रिवीजन फाइल करते हो वो भी लिमिटेशन में काउंट नहीं होता। तो बहुत से उसके अंदर बता रखे हैं, सेक्शन 12 13 14 15 आप पढ़ोगे तो सारे के सारे ऑप्शन करेक्ट है। Option D all of the above is the right answer. Section 5 of the limitation act applies to suits, execution में नहीं होता क्योंकि उसने साफ साफ लिखा हुआ था, अगर आपने पढ़ा होगा section 5 other than the order 21, और ऑर्डर 21 एग्जीक्यूशन ऑफ डिग्री के बारे में बताता है, तो केवल ये सूट्स पे अप्लाई होगा। A suit for compensation for false imprisonment the period of limitation, ये भी अभी अपन ने किया था, 1 ईयर होता है। आप देखोगे आपका जो टोट वाला है सूट उसके अंदर ये आपको मिल जाएगा 1 ईयर। तो बहुत ही कोई बड़ी बात नहीं है, बस ये है कि limitation act को आपको पढ़ना कैसे है, कैसे यूज़ करना है। कोई भी आप सिविल ड्राफ्टिंग करते हो तो उसमें आपको बताना होता है कि भाई the suit is within the limitation period, पूरा आपको देखना पड़ेगा। अगर आप नहीं देखोगे तो वो फिर कोर्ट में बिल्कुल टाइम वेस्ट ही होगा, अगर आपको पता ही नहीं है कि भाई लिमिटेशन के अंदर है या बाहर है, ठीक है, जो हम क्लेम करने जा रहे हैं, जो भी हमारा सूट है। तो ये अगर आप लिटिगेशन में जाने का मन बना ही लिया है तो limitation act बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। सीपीसी और लिमिटेशन को साथ में अच्छे से पैरेलली पढ़ के चलिए। जो भी सूट आप सीपीसी में पढ़ रहे हो उसको एक बार लिमिटेशन में देख लीजिए, हाँ भाई इसका टाइम पीरियड क्या होता है, कितने टाइम तक इसका लिमिटेशन होता है, वो आप देख के चलिए, काफ़ी अच्छी चीज़ है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।